हेलो दोस्तों मैं हुज यह और स्वागत करता हूँ आपका स्टोरी ओप सुपरहिरोज में आज मैं बात करने वाला हूँ बॉलिवूड की अपकमिंग सुपरहिरो मुवी ब्रह्मास्त्र के बारे में अब ब्रह्मास्त्र मुवी इसी पर बेस जोने वाली है इस मुवी में में लिर सीवा का रोल प्ले करने वाले हैं रनबीर कपूर वैसे तो रनबीर कपूर ने आज तक कई मुवी में अलग अलग तरह के कई करेक्टर्स प्ले किये हैं और उनकी एक्टिंग के बारे में जितनी भी तारीफ की जाए उतनी कम है पर फिर भी ब्रमास्र में सीवा का रोल प्ले करना रनबीर कपूर के लिए भी काफी चैलेंजिंग होने वाला है रनबीर कपूर के अलावा भी इस मुवी में बड़े-बड़े एक्टर्स दिखने वाले हैं जैसे अमिताब बच्चन एक प्रोफेसर के रोल में, आलिया बट सिवा के लव इंटरेस के रोल में नागारजुना अकनेनी एक आर्केोलोजिस के रोल में और शारुखान भी एक सैंटिस के रोल में स्पेसल अपिरेंस देने वाले हैं इसके साथी मुवी में मौनी रॉय और डिंपल कपाडिया भी नजर आएंगी लेकिन इस मुवी में कौन निगेटी रोल में होगा और कौन फॉस्टी रोल में ये अभी तक सिक्रेट है इस मुवी को डिरेक्ट करने वाले हैं आयान मुखर जी जिन्होंने वेक अप सीट और ये जवानी है दिवानी को डिरेक्ट किया है जो कि फैंस को काफी ज़्यादा पसंद आई थी लेकिन इनके लिए भी ब्रहमास को डायेट करना काफी ज़्यादा चलेंजिंग होगा इसका एक बहुत बड़ा रिरिजन ये भी है कि इंडिया की एक बहुत बड़ी ओडियन्स के मन में बोलिवड के लिए निगेटिव्टी आ चुकी है जिसकी वाज़ए है कि बड़े बजट की मूवीज में कुछ नयाँ देखने को ना मिलना जिसकी वज़े से Indian audience Bollywood से ज़ादा South Indian Film industry और Hollywood की movies को देखना पसंद करती है और कहीं न कहीं ये सोच भी आ चुकी है कि Bollywood कभी भी Hollywood और South Indian जैसी movies नहीं बना सकता जो कि काफी हद तक सच भी है लेकिन मेरे हिसाब से अगर Bollywood में भी कोई नया experiment करता है तो सारी negativity को अलग रखके उसे जज़ करने से पहले movie देखनी चाहिए उसके बाद ही उसके बारे में कुछ बोलना चाहिए इसके साथ ही कुछ fans और critics किसी भी सुपर हेरो movie को Hollywood की सुपर हेरो movies खासकर MCU और DCU की movies से compare करेंगे जो मेरे हिसाब से गलत है DCU और MCU को कई साल लग गये ये milestone हासल करने पे जहां वो आज है और उनके बज़ट और Bollywood के बज़ट में जमिन आस्मान का अंतर होता है तो उस लेवल का animation और CGI VFX यूज़ करना Bollywood के लिए आसान नहीं होगा इसलिए प्लीज इसे किसी भी Hollywood की Super Hero movies से compare ना करें नहीं तो ये movie अच्छी भी होगी तो भी कुछ ना कुछ कमी नज़र आएंगी और जितना time और पैसा इस franchise पर खर्च हो रहा है उसे साथ से अगर ये movie हमारी expectation को achieve कर लेती है तो इससे पूरा कपूरा Bollywood हिल सकता है और फिर Bollywood का status भी Super Hero movies के मामले में काफी बढ़ सकता है इसके motion poster में ज़्यादा तर VFX scene ही देखने को मिले साथ में रनविर कपूर भी नज़र आये शिवा के रोल में जिनके हाथ में एक mystical ritual भी था और background में हम Lord Shiva को भी देख सकते है जब मैं Wikipedia पे इस movie का premise पढ़ रहा था तब मुझे इस movie के plot का थोड़ा बहुत अंदाजा हुआ ये movie दो time frame में होगी main story present time में होगी जहां Shiva जिसके पास सुपर power से 3000 साल पीछे time travel करके जाता है ब्रहमास के बारे में सीखने के लिए महाभारत काल में ताकि वो present time में एक mission को पूरा कर सके अब महाभारत 5000 साल पहले हुआ था तो सिवा 3000 साल पीछे जाकर महाभारत काल में कैसे पहुचेगा आई होप ये गलते सिर्फ Wikipedia के पेच तक रहे movie में नहीं लेकिन यहां से एक बात साफ हो जाती है कि movie में time travel होगा और महाभारत काल भी देखने को मिलेगा लेकिन ये भी सोचने वाली बात है कि वो कौन सा mission है जिसे पूरा करने के लिए शिवा को प्रहमास की जोट पड़ी जो की universe का सबसे विनास्कारी अस्तर है तो हम उमीद करते हैं कि ये movie Bollywood की image को वापस ठीक करेगी और एक example सिट करेगी जिसे Bollywood में भी हमें नए-ने concept की movie देखनी को मिलें तो दोस्तों ये थी कुछ details Bollywood की upcoming सुपई hero movie ब्रहमास्त के बारे में अगर आपको ये video पसंद आई हो तो इसे like करें अगर मुझसे कोई भी detail मिस हो गई हो तो इसे comments में जरूर mention करें और इस तरह की videos के लिए माई channel को subscribe करना ना भूले Thank you